उपमंडलाधीश टोहाना ने अनाज मंडी जाखल व लड़कों के स्कूल में बने हुए रैन बसेरों का निरीक्षण किया। वहीं सुरक्षा कर्मियों को दिशा निर्देश भी दिए गए हैं कि वो अपना कार्य पूरा करें। गेहूँ के सीजन में किसानों व आढ़तियों की किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, इसको लेकर के टोहाना के उपमंडलाधीश ने अनाज मंडी का दौरा भी किया व उन्हें जो भी कमियाँ मिली हैं, संबंधित विभाग के अधिकारियों को आज शाम तक पूरा करने के दिशा निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। वहीं उपमंडलाधीश ने लड़कों के स्कूल में बने रैन बसेरों का भी निरीक्षण किया है। उपमंडलाधीश नवीन कुमार ने बताया है कि गेहूँ का सीजन शुरू होने वाला है, जिसे लेकर अनाज मंडी का निरीक्षण किया गया है। इसके साथ साथ रैन बसेरों का निरीक्षण भी किया है उन्होंने। यहाँ पर रह रहे लोगों को हर तरह की सुविधाएँ मिल रही हैं या नहीं, उन्होंने बताया कि जो अनाज मंडी में कमी मिली है उन्हें पूरी तरीके से तुरंत सुधार किया जाए और इसके सुरक्षा कर्मियों को निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। उन्होंने बताया है कि 20 अप्रैल से गेहूँ की खरीद का कार्य शुरू किया जाएगा।
बीस तारीख से गेहूँ की हमें प्रोक्योरमेंट शुरू करनी है तो वही हमने जायज़ा लिया है आज सभी मंडियों में। और कुछ जो उसके अलावा हमारे यहाँ पर एक शेल्टर होम है जाखड़ में, उसका दौरा किया है। वहाँ पर नियमित जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो हमारे शरणार्थी जो लोग हैं, जो रुके हुए हैं, उनको मिल रही हैं, नहीं मिल रही हैं, ये हम चेक कर रहे हैं, चेक किया।
तो अनाज मंडी में जो दौरा किया उसमें कोई कमियाँ पाई गई जाए कैसे सब ठीक पाया गया जी?
लगभग सभी चीज़ें अपने स्थान पे पाई गई हैं, जो छोटी मोटी कमियाँ थी उनको बोल दिया गया है कि आज शाम तक ठीक कर लें।
तो एक अनाज की खरीद कब तक शुरू हो जाएगी सर?
बीस तारीख से।
ठीक सर।